So hey guys, welcome back to channel. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब सेफ हो गए। और आज हम 20 मिनट revision सीरीज में जो चैप्टर करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं Thermal Properties Of Matter. Video start करने से पहले सबसे पहले बता दूं कि थर्मल प्रॉपर्टीज़ और थर्मोडायनेमिक्स मिक्स करके काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस बन सकते हैं। अगर मैं सिर्फ और सिर्फ Thermal Properties Of Matter की बात करूं तो भाई थोड़ा कम क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। इस वीडियो के Notes में काफ़ी सारी चीज़ें आपको एक्स्ट्रा भी देखने को मिलेंगी, पर मैं आपको जो बताऊंगा कि आपको ये चीज़ लर्न करनी है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, बस आपको उसी पे फोकस करना है। बाकी ये Notes तो आपको हमारी वेबसाइट पे देखने को मिल ही जाते हैं। सो गाइज, Unacademy पे इस समय स्पेशल ऑफर चल रहा है जहां पर आपको 6 मंथ्स के subscription पे 1 मंथ का subscription फ्री मिलता है। वैसे ही 18 मंथ्स पे 2 मंथ्स का subscription फ्री मिलता है। और अगर आप Unacademy में एनरोल हो रहे हो प्लस या फिर Iconic पे, सो आप हमारा कोड लगाना ना भूलें, English World. I hope कि आपको ये कोड अब तक याद हो गया हो। तो क्या मिलेगा आपको? 10% ऑफ तक के बेनिफिट्स आपको देखने को मिलेंगे। वैसे ही गाइज NEET 2022 एस्पिरेंट्स के लिए एम बैच स्टार्ट हो रहा है, तो आप उसको भी जाके एनरोल कर सकते हो। लाइव लेक्चर्स देखने को मिलते हैं आपको वहां पे भी। और दूसरी बात, NEET UG Combat जो कि 2 जैन 11 AM onward से स्टार्ट हो रहा है, सो गाइज आप उसको भी एनरोल करो क्योंकि वहाँ पे आपको 4 करोड़ प्लस तक के एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स देखने को मिलते हैं, जो कि बहुत अच्छा है। जब भी कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटीज आए इसको ग्रैब करना ना भूलें। इन सभी के गाइज लिंक डिस्क्रिप्शन में है और अपनी आप प्रिपरेशन को एक्सेल करना Unacademy प्लेटफॉर्म के थ्रू शुरू कर दे। So without any further ado guys, let's begin the video. तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं टेम्परेचर स्केल्स एक्सपेंशंस के बारे में। सबसे पहले मैं आपको, मैंने शुरू में बता दिया कि क्या क्या मैं इंपॉर्टेंट बताऊंगा, उसको ध्यान रखना है हम, हम लोग को। सबसे पहले हमें पता है भाई तीन टाइप के स्केल हैं इस समय, सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन। इनका लोअर फिक्स्ड पॉइंट क्या है, अपर फिक्स्ड पॉइंट क्या है, उनके बारे में पता है आपको। पता है सेल्सियस 0 लेते हैं हम लोएस्ट में, अगर हाई कोई बोल दे तो 100 डिग्री सेल्सियस हो गया। जो नंबर ऑफ डिवीजन्स, क्या डिफरेंस आया 0 से 100 के बीच में, वो आया 100। सिमिलरली फ़ारेनहाइट में 32 डिग्री फ़ारेनहाइट, क्योंकि सेल्सियस को अगर आप फ़ारेनहाइट में चेंज करोगे तो 32 डिग्री से स्टार्ट होते हुए 212 फ़ारेनहाइट तक जाएगा, तो यहाँ डिफरेंस आता है 180 का। उसके बाद 273.15 केल्विन से 373.15 केल्विन, फिर से यहाँ पे 100 डिवीजन्स का डिफरेंस आज देखने को मिलता है हमें। सो ये जनरल में आपको बताना था, क्योंकि चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले टेम्परेचर्स के बारे में समझने से पहले इनके कन्वर्जन्स और नए, या मैं बोल सकता हूँ कुछ नया स्केल को डिफाइन करने के लिए इन तीनों के बारे में पता होना चाहिए। I hope कि आपको चीज़ समझ में आई होगी। देखो मान लो सेल्सियस का हमें पता है, ये रहा देखो बॉइलिंग पॉइंट ये रहा हंड्रेड, मेल्टिंग पॉइंट ये रहा, ऐसी फ़ारेनहाइट में ये दे रखा और केल्विन में ये दे रखा हुआ है। अब कोई न्यू स्केल हमने डिराइव करना है, ऐसे हर बार क्वेश्चन आएगा, यहीं से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक से। अगर बोलता है कि नया कोई न्यू स्केल हमें डिराइव करना है और हमें दे रखा है, मान लो बोला जैसे देखो यहाँ पे एक्स है, है ना, ये एक एक्स है, जैसे यहाँ पे देखो सेल्सियस है, फ़ारेनहाइट है, केल्विन है, जिसका नाम हमने एक्स रख रखा है, उसका अपर फिक्स पॉइंट यहाँ पे होगा, लोअर फिक्स पॉइंट भी होगा। तो क्वेश्चंस आ सकते हैं डेफिनेटली, कैसे आ सकते हैं उनके बारे में समझ लेते हैं। इसको हम करते हैं इरेज, ठीक है। देखो सबसे पहला ये क्या है, सी, ये हमारा वो टेम्परेचर है, सेल्सियस में कोई टेम्परेचर है, और ये है हमारा हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ये है zero degree Celsius. Similarly Fahrenheit, ये two one two Fahrenheit, thirty two degree Fahrenheit. Similarly Kelvin में है, और सिमिलरली एक्स ये अपर फिक्स पॉइंट और लोअर फिक्स पॉइंट। अब देखो ध्यान से सुन समझना, अब हमें क्या करना है, पहले सी में से हमें मेल्टिंग पॉइंट को माइनस करना है, ठीक है। जो भी आपका टेम्प, जो भी आपका स्केल है, जैसे यहाँ पे सेल्सियस में हमने सी ले रखा है, तो उसमें जो भी हमारा, जैसे मान लो आ, मान सकता हूँ मैं थर्टी टू डिग्री सेल्सियस, ठीक है, थर्टी टू डिग्री सेल्सियस। तो क्या करो, थर्टी टू में से सबसे पहले आप इसका मेल्टिंग पॉइंट माइनस करो ज़ीरो, उसको डिवाइड करो कि कितना सेल्सियस स्केल में हमारे डिवीजन्स होते हैं, कितने मैंने ऊपर बताया, यहाँ पे देखो कितने होते हैं, हंड्रेड होते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे हंड्रेड रख लिया, या फिर आप इसको ये भी कर सकते हो हंड्रेड माइनस जीरो, तो डिवीजन्स निकाल लें। तो आपको ऊपर मैंने बता दिया ना, डायरेक्टली लिखे हुए यहाँ पे हंड्रेड वन एट्टी हंड्रेड, तो पता है हम लोग को कि भाई कैसे डिवीजन्स है, ठीक है। इसको इक्वल करो आप फ़ारेनहाइट के, उसको इक्वल करो आप केल्विन के, और उसको इक्वल करो आप उस न्यू स्केल के। देखो समझो, सेल्सियस माइनस जीरो, हंड्रेड डिवीजन्स को अपॉन में कर लिया। सिमिलरली फ़ारेनहाइट के केस में देखो एफ, ये देखो ये रहा एफ, इसमें से इसका मेल्टिंग पॉइंट माइनस करा तो ये क्या हो गया, थर्टी टू ये हो गया, डिवाइडेड बाय इसके डिवीजन्स, कितने डिवीजन्स हुए, ये जनरली निकल के वन एट्टी आएगा, जो कि मैंने यहाँ पे आपको ऊपर बता दिया ऑलरेडी, ये रहा वन एट्टी लिखा हुआ है। समझ रहे हो अभी तक हमें जो भी हमें जो भी हमें टेम्परेचर दे रखा है उसके मेल्टिंग, उसके उस स्केल के जैसे सेल्सियस में दे रखा है, उसको आपको कन्वर्ट, आपको उसको कन्वर्ट करना है न्यू स्केल में, मान लो, ठीक है, थर्टी टू डिग्री सेल्सियस को आपको कन्वर्ट करना है न्यू स्केल के अंदर। तो क्या करो आप, thirty two minus zero upon hundred is equals to, आप क्या करो, क्या होना, क्या हो सकता है, देखो ये देखना, केल्विन में कर लिया ये सेम चीज़। अब देखो ये रहा नया स्केल, तो आप इसको नए स्केल के इक्वल रखोगे, एक्स, ये हुआ एक्स, हमें नहीं पता एक्स क्या है, हमने उसको एक्स माना, माइनस उसका लोअर फिक्स पॉइंट। तो आपको ये चीज़ क्वेश्चन में दे रखी होगी कि नए वाले जो आपका स्केल आप निकाल ले उसका अपर फिक्स पॉइंट क्या है और लोअर फिक्स पॉइंट क्या है। सो आप यहाँ पे लोअर फिक्स पॉइंट पे वैल्यू रखोगे, अपर फिक्स पॉइंट पे रखोगे, फिर लोअर फिक्स पॉइंट को माइनस करोगे, तो आपको देखो ये तीनों वैल्यूज तो दे रखी हैं, एक्स की वैल्यू निकालनी है और आप इसको इन सब चीज़ों के इक्वल रख रहे हो तो आंसर तो निकल आएगा ना। समझे बात नहीं समझे यार, तुम लोग समझते नहीं हो एक बार में, रुक जाओ दोबारा समझाना पड़ेगा क्या। देखो मान लो सेल्सियस में टेम्परेचर दे रखा है, उसको न्यू स्केल में करना है, सेल्सियस बहुत हो गया, मान लो फ़ारेनहाइट में दे रखा है, ठीक है, फ़ारेनहाइट की बात है, तो क्या करोगे आप, फ़ारेनहाइट वाली चीज़ को आप इक्वल कर दोगे इसके, बात खत्म। मान लो फ़ारेनहाइट में 54 डिग्री फ़ारेनहाइट दे रखा है, सो 54, देखो ये हमें वैल्यू गिवन है 54, 32 तो भैया एक नॉर्मल नंबर है, ये सब ये दोनों तुम भैया अपर फिक्स पॉइंट और लोअर फिक्स पॉइंट तो पता है मुझे फ़ारेनहाइट का, मुझे सारी वैल्यूज़ पता है, इसको इक्वल करा आपने इसके, आपको क्वेश्चन में लोअर फिक्स पॉइंट की वैल्यू दे रखी है, इनकी वैल्यू दे रखी है, इनकी वैल्यू दे रखी है, एक्स की वैल्यू निकाल नहीं सकते क्या? नॉर्मल मैथ्स, नॉर्मल मैथ्स बस। अगर कोई कैल्विन का पूछे तो कैल्विन वाले पार्ट को इसके इक्वल रख दो, कोई सेल्सियस का पूछे तो सेल्सियस वाले पार्ट को इसके इक्वल रख दो। अब इससे ज़्यादा मैं नहीं समझा सकता, आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड मैं बोल सकता हूँ, है ना, थोड़ा पहली बार में अगर कोई समझने की कोशिश करेगा थोड़ा प्रॉब्लम आएगी, बट सीधी सी बात है, आपको अगर सेल्सियस से कन्वर्ट करना है तो सेल्सियस वाला रखा इक्वल, फ़ारेनहाइट वाला करना है तो फ़ारेनहाइट वाला रखा इक्वल, और कैल्विन वाला करना है तो कैल्विन वाला आप इक्वल कर सकते हो, और एक्स की वैल्यू निकाल दोगे तो आपको नया टेम्परेचर निकल के आ जाएगा नए वाले स्केल के अंदर। बाकी वैल्यूज जो मैंने बता दी कौन सी वैल्यूज पुट हो आपके ऑलरेडी गिवन होंगी, ये वही चीज़ें जो मैंने ऊपर समझाई। ओल्ड थर्मोमीट्री ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो इसको हमें कोई समझने की जरूरत नहीं है, पुरानी वाली चीज़ें हैं, जस्ट आप याद, याद रख सकते हो कि ओल्ड, ओल्ड, अ, थर्मोमीट्री में टू फिक्स पॉइंट्स हम लेते थे, आइस एंड स्टीम पॉइंट्स, ठीक है। और दूसरा देखो यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या हो सकती थी, ये थर्मोमेट्रिक प्रॉपर्टी हो सकती थी, जैसे लेंथ, रेसिस्टेंस, जनरली नॉर्मल इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बोल रहा हूँ ना तो बस उसको लीव कर सकते हो। मॉडर्न थर्मोमीट्री भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मैंने बोला स्टार्टिंग वाले पोर्शन में मैंने बहुत ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट किया क्योंकि वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उससे क्वेश्चन आ सकता है। ये वाला भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें आपको याद रखना है वन रेफरेंस पॉइंट होता है, triple point of water is chosen, बस आपको ये याद रखना है। अब thermal expansion of solids is very important topic. देखो solids expand on heating since average interatomic distance between atom increases with increasing of temperature. हमें पता है जब हम टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो जो इंटर एटॉमिक, अ, डिस्टेंस है एटम्स के बीच का वो इंक्रीज होगा। सो अगर वो इंक्रीज होगा तो यहाँ पे एक्सपेंशन होगा, साइज बढ़ता चला जाएगा, एटम्स के बीच का डिस्टेंस बढ़ रहा है तो भाई साइज एक्सपेंड, एक्सपेंशन होगा सॉलिड्स के अंदर। अब कॉफिशिएंट्स होंगे इसमें लीनियर, एरियल एंड क्यूबिकल के बारे में डिस्कस करेंगे। देखो मान लो अगर किसी सॉलिड को हीट किया है और उसका जो इंक्रीज हो रहा है वो लेंथ के अंदर हो रहा है, तो इस टाइप के एक्सपेंशन को बोलूँगा मैं लीनियर एक्सपेंशन। याद हो गया, बहुत आसान है। अब देखो ratio of increase in its length, उसका रेशियो किसका, पहले तो इंक्रीज इन इट्स लेंथ, कितना इंक्रीज हुआ लेंथ में पर डिग्री टेम्परेचर में चेंज आया है, जो, जो जब जो नॉर्मल पहले लेंथ था उसमें जो टेम्परेचर था और जब इंक्रीज हो गया लेंथ में उसके बाद जो टेम्परेचर है उसका चेंज नीचे हम डिनोमिनेटर में रखेंगे और लेंथ के इंक्रीज का चेंज हम ऊपर रखेंगे न्यूमरेटर में। तो इन दोनों का रेशियो को मैं बोलूँगा linear expansion of linear expansion coefficient, जिसको मैं अल्फा के नाम से भी बोलता हूँ। सो जब आप रेशियो ले रहे हो तो आप सिर्फ और सिर्फ लेंथ का रेशियो नहीं लोगे, आप उसको डिवाइड करोगे उसके टेम्परेचर राइज से और मल्टीप्लाई करोगे उसके ओरिजिनल लेंथ से। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। आप हमेशा मल्टीप्लाई भी करोगे उसके ओरिजिनल लेंथ से। सिमिलरली आगे बात करूंगा तो आपको उसके ओरिजिनल एरिया से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और फिर उसके ओरिजिनल वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, आपको जो मैं आगे बताऊंगा। नहीं समझ में आई ये जस्ट अ डेफिनेशन है, आप इसको पढ़ सकते हो, मेरे Notes में आपको मिल जाएगा, जो कि कहाँ है हमारे Notes की पीडीएफ, हमारी वेबसाइट पे W W W dot E N G one dot in, link भी डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। ये एक इक्वेशन है जो कि आपको लर्न करनी है, डायरेक्टली लर्न इट। एल टी क्या है, किसी भी एक टेम्परेचर पे जो लेंथ हो गया, L naught is the initial length, 1 is just a number, plus alpha is the linear expansion coefficient बोल सकता हूँ, कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन भी बोलते हैं इसे। Delta T is the change in temperature में क्या चेंज आया, तो ये चीज़ें आ सकती हैं जिसमें आपको डायरेक्टली न्यूमेरिकल्स वगैरह में पूछ सकता है। एल नॉट आपको पता होगा, आपको मान लो एल टी निकालना है, अल्फा की वैल्यू गिवन होगी, टेम्परेचर बता रखा होगा कि पहले इतना था अब इतना हो गया, तो माइनस करोगे तो चेंज निकल के आएगा और इस इक्वेशन में पुट करोगे तो एल टी की वैल्यू भी निकल के आएगी। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। सिमिलरली अब कोफिशिएंट ऑफ एरियल एक्सपेंशन, जिसको मैं बोल सकता हूँ सुपरफिशियल एक्सपेंशन के बारे में भी, ऊपर क्या बोला था लेंथ में, जब लेंथ इंक्रीज होगी तो भाई लीनियर एक्सपेंशन बोल रहा हूँ। अब क्या चीज़ इंक्रीज होगी जब मैं कोफिशिएंट ऑफ एरियल एक्सपेंशन इसको बोल सकता हूँ, क्या चीज़ इंक्रीज होगी बताओ, एरिया इंक्रीज होगा। जब एरिया में इंक्रीज आ रहा है तो मैं उसको एरिया ऑफ एक्सपेंशन का नाम दूंगा। इसकी इक्वेशन भी ये रखी है, इसमें आपसे ए टी की वैल्यू पूछ सकता है, ए नॉट गिवन है। अब क्या बीटा क्या है, बीटा में पता है कोफिशिएंट ऑफ एरियल एक्सपेंशन हो गया beta, delta T is normal जो मैंने ऊपर बताया, चेंज इन द टेम्परेचर। तो जा डायरेक्टली इन इक्वेशन से आपका यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है, न्यूमेरिकल बन सकता है। डेफिनेशन मैं आपको बता चुका हूँ, सब्जेक्टिव पेपर आ सकता है तो उसमें भी डेफिनेशन पूछी जा सकती है, सब बता रहा हूँ, सब Notes में देखने को मिलेगा। सिमिलरली इसका भी देखो, जब ratio of increase in area per degree, वही ऊपर जो बताया ना, समझे नहीं समझे, ऊपर जैसे बताया था मैंने लेंथ का, तब टाइम वेस्ट किया था मैंने बोलने में, तो बता देता हूँ, कोई बात नहीं। देखो तो जब आप इसका रेशियो ले रहे हो, सिमिलरली जैसे ऊपर लेंथ में बताया था, जब आप, अ, चेंज इन एरिया ले रहे हो अपॉन उसको डिवाइड करोगे उसके राइज इन टेम्परेचर से, तो आपको मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा उसके ओरिजिनल एरिया से। जब मैं आगे फॉर्मूले बताऊंगा तो आपको और अच्छे समझ में आएगा। उसको उसका रेशियो ले लो तो क्या होगा भाई, aerial area expansion coefficient beta के नाम से आप जानोगे। अभी दो चिड़ियाओं का नाम अभी तक जान चुके हैं, अल्फा एंड बीटा, इनके बारे में रिलेशन। अभी गामा, एक गामा हाउसफुल 4 में था ना गामा, क्या बकवास पिक्चर थी, कोई बात नहीं, जब भी कुछ कुछ चीज़ याद रहती है हमें। गामा था, कौन था, गामा ही था ना, कमेंट करो एक बार, है ना। देखो उसके बारे में भी हम रिलेशन देखो, उसमें क्या वॉल, अब क्या बचा है, एक, एक खिलाड़ी और बचा है वॉल्यूम, तो क्या होगा भाई, वॉल्यूम इंक्रीज आ रहा है तो वॉल्यूम एक्सपेंशन होगा, जिसे मैं क्यूबिकल एक्सपेंशन भी बोलता हूँ। तो सिमिलरली यहाँ पे भी आपको जब आप अपने डिवाइड कर रहे हो उसके राइजिंग टेम्परेचर से, जब ऊपर चेंज इन वॉल्यूम आया अपॉन राइजिंग टेम्परेचर डिवाइड किया, उसको डिनोमिनेटर में आपको मल्टीप्लाई करना है उसके ओरिजिनल वॉल्यूम से। अभी आगे फॉर्मूला समझते हैं उसमें और हम अच्छे से समझेंगे, है ना। सो उसको वॉल्यूम एक्सपेंशन कोफिशिएंट गामा के नाम से बोलूंगा, गामा का नाम भी आ गया। तीन चिड़ियों का नाम सुन चुके हो, अल्फा, बीटा और गामा, ठीक है। इन तीनों चिड़ियाओं को आपको याद रखना है, इनके रिलेशन के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है डायरेक्टली। एक क्वेश्चन याद रखनी है, इसमें क्या चेंज हो गया, बस गामा। सब इक्वेशन सेम है आपको, L, L naught, L T, alpha, फिर ए नॉट, ए टी, बीटा और फिर V T, V naught, V T, gamma. ये तीन आपको चेंज करते रहोगे, इंटरचेंज करोगे तो आपकी क्वेश्चंस बन के आएंगी। टेम्परेचर स्केल, थर्मल एक्सपेंशन, अब देखो बस ये वही, वही रिलेशन है जो मैं आपको समझाना चाह रहा था। Alpha is equals to beta by two, इसके डेरिवेशंस होते हैं काफ़ी, अब हम उसके बारे में नहीं बात करें क्योंकि this is a revision purpose video. देखो तो alpha is equals to beta by two आपको डायरेक्टली याद रखना है।
Alpha is equals to gamma by three, आपको ये भी डायरेक्टली याद रखना है। What is alpha? Coefficient of linear expansion. What is gamma? Coefficient of volume expansion या फिर क्यूबिकल एक्सपेंशन मैं बोल सकता हूँ, ठीक है। देखो gamma is equals to three by two beta, एक और यहाँ पे निकल के आया, ठीक है। तीनों आपको याद रखने हैं, पहला ये, दूसरा ये और तीसरा ये, तीनों आपको इनके रिलेशन याद रखने हैं, अल्फा बीटा गामा में क्या क्या रिलेशन आता है, ठीक है। आप याद रख लोगे, इतना काम तो करोगे नहीं करोगे, कर लोगे, है ना, ठीक है। यहाँ पे देखो जो जैसे यहाँ पे अल्फा है तो delta L change in length आया अपॉन इसकी इनिशियल लेंथ से इसको मल्टीप्लाई करना है इसके टेम्परेचर से, ठीक है। उसकी डेफिनेशन सब ऊपर दे रखी है, ये चीज़ यहाँ पे हमें मल्टीप्लाई होती है। डिवाइड जस्ट रेशियो नहीं लेना, आपको मल्टीप्लाई भी करना है उसके ओरिजिनल लेंथ, उसके ओरिजिनल एरिया, उसके ओरिजिनल वॉल्यूम से भी, याद रखना। अब हम बात करने वाले हैं कंडक्शन एंड कन्वेक्शन की। देखो ये देखो, ये एक रॉड है, जनरली हम इसको रॉड मान के चल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। इसकी रॉड है, इसकी लेंथ यहाँ पे एल दे रखी है, टी वन टेम्परेचर एक पॉइंट पे, टी टू टेम्परेचर दूसरे पॉइंट पे, एरिया इसका ये पता है हमें। D Q by D T मतलब चेंज इन हीट आ गया। इसमें आपको मेन क्या याद रखना है, आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, ये है rate of heat flow. D Q by D T जितना रेट ऑफ रेट मतलब वो होता है टाइम से उसको डिवाइड कर दो, K A into D T by D X, छोटे से अगर हम लेंथ की बात करें उसमें क्या टेम्परेचर में चेंज आ रहा है उसको हम मल्टीप्लाई कर दें K, what is K, K is the thermal conductivity of that rod या of that material, A is the area. तो मैंने आपको बता दी क्या क्या चीज़ है। तो अगर ये तो देखो डिफरेंशिएशन वाले फॉर्मूला, अगर इसको नॉर्मल रखते हैं तो Q upon T K A T one minus T two upon L, generally formula ये आ जाएगा। रॉड के केस में बात करूँ तो जस्ट आपको ये लर्न करना है, just you have to learn it and directly अगर वैल्यूज पुट करनी होंगी, न्यूमेरिकल आएगा तो करनी दोगे क्या, बहुत आसानी से कर दोगे भाई। टी वन दे रखा होगा, टी टू दे रखा होगा, एल दे रखा होगा, ए दे रखा होगा, के की खुद वैल्यू दे रखी होगी, तो आपको रेट ऑफ हीट फ्लो निकालना होगा तो निकाल लोगे, आपको कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। बस आपको फॉर्मूलेज याद रखने हैं जो मैंने यहाँ पे दे रखे हैं। सिमिलरली यहाँ पे थर्मल रेसिस्टेंस का फॉर्मूला है R H L upon K A, L is the length, K बता दिया thermal conductivity, A is the area. तो देखो हमने इसको है ना, इस चीज़ को हमने पूरा ऐसे एक उसकी रजिस्टर की तरह मान लिया आर एच, तो आर एच का जो फॉर्मूला है वो ये ये। तो सिमिलरली रॉड इन सीरीज और पैरेलल, अगर ये सब आर रेजिस्टेंस की इतनी बात हो रही है तो सीरीज पैरेलल का भी नाम कहाँ छुपा रहेगा, उसमें भी देखो के इक्विवेलेंट यहाँ पे फॉर्मूले डायरेक्टली दे रखे हैं। इससे थोड़ा क्वेश्चन कम पूछेगा, इसका मतलब समेशन होता है, जिसको नहीं पता मैथ्स में आपने देखा होगा, फिजिक्स में भी काफ़ी हम पढ़ते हैं। तो ये दो जनरली फॉर्मूलाज हैं, ठीक है। सो ये वाला पार्ट ठीक ठाक इंपॉर्टेंट है, जो, जो मुझे लगा इंपॉर्टेंट है मैंने आपको समझा दिया और बता दिया कि आपको क्या चीज़ लर्न करनी है। अब आगे बढ़ते हैं, important points regarding expansion of water, ठीक है। एनोमेलस एक्सपेंशन ऑफ वाटर, तो अब ये बहुत ही बहुत आसान चीज़ें हैं ना, अगर मैं समझाऊँ भी ना आप खुद पढ़ के आप इस चीज़ को समझ सकते हो, ठीक है। जब भी जस्ट मैं एक एक्सप्लेन कर देता हूँ, देखो जो प्योर वाटर होता है ना, अगर हम उसको वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा, अगर हम उसको हीट कर रहे हैं, किसी भी प्योर वाटर को हम हीट करेंगे तो वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा कब, जब जीरो डिग्री से थ्री पॉइंट नाइन एट या फिर अप्रॉक्स फोर डिग्री सेल्सियस तक उनसे हीट करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट हुआ, पर वो फिर एक्सपेंड करने लगेगा अगर हम फोर डिग्री सेल्सियस से और बढ़ा दें टेम्परेचर को, ठीक है।
तो बस अब ये तो बहुत, ये तो पढ़ोगे जब भी समझ में आ जाएगा, जस्ट नॉर्मल इंग्लिश, तो इसी को हम कहते हैं anomalous expansion of water. I hope कि आपको समझ में आया होगा। और आपको ये भी चीज़ याद रखनी है कि water has negative expansion coefficient in the range 0 to 4। Negative, अ, यहाँ पे कोफिशिएंट एक्सपेंशन हो जाता है यहाँ पे वाटर का, अगर 0 टू 4 डिग्री सेल्सियस के रेंज की बात करूँ मैं, ठीक है। और फिर पॉजिटिव हो जाएगा, अगर मैं 4 डिग्री सेल्सियस को पार कर दूँ तो पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि एक्सपेंशन होने लगता है। कॉन्ट्रैक्शन कब होगा, 0 टू 3 पॉइंट, अ, मतलब अप्रॉक्स 4 ही मान के चलो, ठीक है। बाकी उसके बाद एक्सपेंशन होने लगेगा। सिमिलरली पॉजिटिव एक्सपेंशन वैल्यू हो जाएगी 4 डिग्री के बाद। 4 डिग्री पे, एग्जैक्ट 4 डिग्री पे वाटर ऑक्यूपाइज मिनिमम वॉल्यूम है, hence density becomes maximum. Density is equals to mass upon volume. अगर वॉल्यूम सबसे कम हो जाता है तो डेंसिटी मैक्सिमम हो जाती है उस पॉइंट पे। आई होप कि आपको चीज़ समझ में आई होगी। जस्ट आपको एक बार ये ग्राफ देख लेना है, ठीक है। ये ग्राफ कुछ ऐसे बनता है, ये नाइकी का साइन देख सकते हो आप, वॉल्यूम वर्सेस टेम्परेचर का ग्राफ होता है, ठीक है। ये देखो कितना सही लग रहा है। Density of water increases from 0 degree to 4 degree and decreases with rise in temperature from 4। कितनी बार एक ही चीज़ को बार बार बताएंगे। तो अब हमने अगर वॉल्यूम और टेम्परेचर का ग्राफ यहाँ पे पढ़ लिया है तो डेंसिटी और टेम्परेचर का ग्राफ भाई पीछे क्यों छूटा जाए, तो ऐसा करके होता है। 4 डिग्री सेल्सियस पे देखो लिखा हुआ साफ साफ कि 4 डिग्री पर डेंसिटी हमारी मैक्सिमम हो रही है, ये मैक्सिमम है। ऊपर बताया तो था यार, density is equals to mass upon volume होता है। अगर वॉल्यूम मिनिमम है तो डेंसिटी मैक्सिमम होगी, ठीक है। तो देखो 4 डिग्री पर ये रहा, तो ये रहा 4 डिग्री, देखो ये रहा 4 डिग्री, यहाँ पे डेंसिटी हमारी मैक्सिमम हो रही है। तो आपको ये भी चीज़ याद रखनी है, ठीक है। ऊपर सब थ्योरी के फॉर्म में लिखा हुआ है। अब कैलो-, अब कैलोरीमीटरी की बात करते हैं, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का। ये क्या होता है, एक साइंस होती है, ऐसी साइंस है। फिर मैं बात करूं जो मेजरिंग हम क्या करते हैं, मेजरिंग क्या करते हैं स्टेट वेरिएबल्स को ऑफ अ बॉडी, जिससे हम क्या ड्राइव कर सकें heat transfer associated with the changes of its state, ठीक है। जब वो किसी भी स्टेट को भी सॉलिड से गैस, गैस से लिक्विड, जो भी स्टेट में चेंज आता है उसका हीट ट्रांसफ़र को हम अगर हम डिस्क्राइब करना चाहें, डिनोट करना चाहें तो कैलोरीमीटर को हम, कैलोरीमीटरी को हम यूज़ करते हैं। इसका एग्जांपल टू केमिकल रिएक्शंस बात कर लो, फिजिकल चेंजेस, फेज ट्रांजिशंस की बात करें तो ये सब इसी के अंदर आता है। आई होप कि आपको समझ में आएगा। जस्ट एक यहाँ पे एग्जाम्पल्स दे रखे हैं इसके, तो आपको समझना है और डेफिनेशन मैंने ऊपर दे रखी है। कैलोरीमीटरी अगर भाई ये एक प्रोसेस का नाम है तो भाई किस चीज़ में परफॉर्म करी जाएगी, तो भाई कैलोरीमीटर में परफ-, यहाँ पे परफॉर्म उसका होगा। तो आई होप कि आपको चीज़ समझ में आई होगी। Specific heat very important topic, ये चैप्टर बोला मैंने कि Thermal Properties and thermodynamics mix होकर एक अच्छा यूनिट के क्वेश्चन बनाता है। पर सिमिलरली अगर मैं बात करूँ सिंगल ही सिंगल थर्मल प्रॉपर्टीज़ की बात करूँ और थोड़े थोड़े बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन आता है वो बता रहा हूँ। Specific heat is very very important topic है ना। अरे यार, amount of heat per unit mass required to raise the temperature by 1 degree Celsius, directly definition है, ठीक है। Amount of heat per unit mass to raise the temperature of that body by 1 degree Celsius is known as specific heat. I hope कि आपको चीज़ समझ में आ गई होगी। स्पेसिफिक हीट ऑफ सॉलिड और लिक्विड की बात करते हैं, ठीक है। अगर सॉलिड या लिक्विड को हीट किया जाए जब तक उसका टेम-, उसका जो स्टेट है वो चेंज ना हो जाए तो उसके कोई चेंज नहीं आता उसके अंदर वॉल्यूम के अंदर, पहली बात। तो वर्क डन वहाँ पे ज़ीरो हो जाता है जब तक वो स्टेट में अप-, अपनी बदल ना ले, उसको जब तक हीट करूँ मैं सॉलिड या लिक्विड को, तो जब वहाँ तक उसके वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आता, और अगर वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आता तो वहाँ पे वर्क डन यहाँ पे ज़ीरो माना जाता है। Hence there is only one specific heat of solids and liquid, जो कि क्या होती है, वो होती है कांस्टेंट, सिर्फ कांस्टेंट रहती है इस पे स्पेसिफिक हीट, याद रखना है आपको। अब thermal capacity of body Q upon delta T, heat upon change in temperature, ये आपको याद रखना। थर्मल कैपेसिटी डायरेक्टली फॉर्मूला है तो ड-, बहुत जनरली फॉर्मूला है, तो याद रखना है आपको, कुछ नहीं है इसमें। देखो amount of heat required to raise the temperature given body by 1 degree Celsius, वही बात है ऊपर बता चुका हूँ यार। Amount of heat required to raise the temperature of by 1 degree Celsius, इसको मैं बोलूँगा thermal capacity of that body, तो Q upon delta T general formula, इसको भी लर्न करना है। जो जो फॉर्मूले जाने उसको एक जगह लिख लो, या फिर मेरे Notes आपको ही वहाँ से आप लर्न कर सकते हो, ठीक है। तो ये chapter most probably formula based है, लर्न करने वाली चीज़ें, बीच में छोटे-छोटे कंसेप्ट्स आते हैं जो कि आपको लर्न थ्योरी के फॉर्म में करने हैं, ठीक है। अब स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की बात करते हैं तो Q upon M delta T, ऊपर Q upon delta T formula पढ़ा है, तो यहाँ पे एम मास क्यों जोड़ दिया इन्होंने, एम इज द मास, तो amount of heat required to raise the temperature of unit mass through 1 degree Celsius. यहाँ पे ऊपर क्या थी, ऊपर क्या definition to raise the temperature of the given body, पर यहाँ पे बोल दिया है यूनिट मास, तो भाई मास से इसको डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर दिया है। एक और नया फॉर्मूला मिल गया अपन को Q upon M delta T, जो कि होता है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का फॉर्मूला। मोलर हीट कैपेसिटी या मोल आ गया तो भाई इसको एन से मल्टीप्लाई नहीं कर दोगे क्या? Some basic concept of chemistry 20 minute revision series आपको पसंद आ रही है मैं जानता हूँ, तो वहाँ जाके मैंने मोल्स के बारे में काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। तो यहाँ पे एन से मल्टीप्लाई कर दिया अपन लोगों ने, पहले ऊपर मास से किया था, पे एन से किया है, समझिए आप ये बात। तो इसी बात पे इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, मेरे Instagram को फॉलो करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अब हम बात करने वाले हैं थर्मल कैपेसिटी। यार कुछ कैपेसिटी वगैरह ज़्यादा नहीं हो रहा, तो इसलिए काफ़ी लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। Specific heat capacity, molar heat capacity, thermal capacity, सब कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ये जो Notes हैं इसमें सब थ्योरी इन इंग्लिश प्रॉपर आपको समझ में आने वाले विद ऑल फॉर्मुलाज, जो कि आप बेनिफिट होने वाले हैं, आपको बेनिफिशियल होने वाले हैं आपकी जर्नी के लिए, सब चीज़ें रखी है। इसका जो पीडीएफ का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में, वेबसाइट में मिल जाएगा हमारी, ठीक है। So amount of heat needed to increase the temperature of substance any amount by 1 degree Celsius, काफ़ी ज़्यादा सिमिलर टाइप की डेफिनेशन है, तो उनको मैं thermal capacity of that substance बोलता हूँ। थर्मल कैपेसिटी का formula, formula are very important. Specific heat का अपॉन एम से डिवाइड कर देते हैं, Q upon M delta T. अगर मैं बात करूँ मोलर हीट कैपेसिटी, तो एम की जगह क्या लगाओगे, बोलो, बोलते नहीं हो तुम लोग, बोलो, नहीं दिया सुना ही मुझे। हाँ एन लगाओगे, सही बोल रहे हो, हाँ। और थर्मल कैपेसिटी में आप क्या लगाओगे, देखो थर्मल कैपेसिटी का फॉर्मूला होता है mass of the body into specific heat.
Mass of that body into specific heat. Specific heat का फॉर्मूला ऊपर बता दिया है, S C is equal to M S. S C मतलब thermal capacity into M S. What is M? That is mass and S is specific heat, जो कि ऊपर बता चुका हूँ। इसकी यूनिट होती है कैलोरी पर डिग्री सेल्सियस या फिर kilo calorie per degree Celsius. Units are important, formulas are important, definitions are very very important. काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं, जिसको याद रखना है आपको। तो देख सकते हो यहाँ पे स्लोप वगैरह के बारे में बात हुई है, जो कि ज़्यादा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट जनरली यहाँ पे फॉर्मुलेज आप इसको लर्न कर सकते हो। Water equivalent of, of the body का फॉर्मूला डायरेक्ट लर्न करना है, ठीक है। इसकी डेफिनेशन ज़्यादा ध्यान नहीं देना। इसका फॉर्मूला क्या होता है? Mass of the body into specific heat of that body upon specific heat of water. समझ गए? Mass of the body into specific heat of the body upon specific heat of water. तो ये आपको याद रखना है। यूनिट ऑफ वाटर इक्विवेलेंट इसका होता है ग्राम या फिर केजी में हम इसको लेते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हो दो चीज़ मैंने लिखी हुई है। तो ये होती है specific heat capacity of water अगर मैं बात करूँ गैस फॉर्म में, और ये होती है इन लिक्विड फॉर्म में। तो आपको ये दोनों चीज़ आपको जन-, जनरली आपको याद रहनी चाहिए, 4.18 एंड 1.865, या फिर क्वेश्चन में भी गिवन हो सकता है कि इसकी वैल्यू आप ये रखो जब आपका क्वेश्चन अच्छे से आपका कैलकुलेशन हो जाएगा। तो ये दोनों चीज़ आपको याद रखनी है। अब लेटेंट हीट की बात करते हैं, ये होती है हिडन हीट, छुपी हुई हीट। अब कैसे होती है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। अमाउंट ऑफ हीट, एक ऐसी हीट जो कि सप्लाई करी जा रही है या फिर रिमूव करी जा रही है किसी भी बॉडी से, जिससे उसका स्टेट चेंज हो जाए फ्रॉम सॉलिड टू लिक्विड या लिक्विड टू गैस एक्सेट्रा, कुछ भी हम स्टेट को बोल सकते हैं। तो उस टाइप की हीट को मैं बोल सकता हूँ latent heat of that body, ठीक है। Remember that the phase transformation is isothermal. जो फेज ट्रांसफॉर्मेशन होता है किसी भी फेज में हो सकता है, solid to liquid, liquid gas, कैसे भी, वो एक आइसोथर्मल प्रोसेस होता है। आइसोथर्मल मतलब temperature is always remains constant in isothermal process, ठीक है। तो आइसोथर्मल प्रोसेस में टेम्परेचर हमारा कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। टेम्परेचर चेंज जो होता है वो कांस्टेंट होता है, ठीक है। अब प्रिंसिपल ऑफ कैलोरीमीटर की बात करें तो ये फॉर्मूला वेरी इंपॉर्टेंट है, Q is equal to M S delta T. M is the mass, S is the specific heat, delta T is the change in temperature. ये फॉर्मूला वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। For phase change Q is equal to M L, ठीक है। M, M is the mass, L is the latent heat. Latent heat दो टाइप की हो सकती है, latent heat of fusion, latent heat of vaporisation. तो ये दोनों के बारे में आपको और अच्छे से पढ़ना होगा। द अमाउंट ऑफ हीट जो कि रिक्वायर्ड होती है जब हम स्टेट चेंज होते हैं सॉलिड से लिक्विड, है ना, तो जब जैसे मेल्टिंग इसको बोल सकता हूँ, तो वहाँ मैं उसको यूज़ जो हीट होती है वो होती है लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। जबकि अगर मैं बात करूँ लिक्विड से गैस की जहाँ वेपराइजेशन हो रहा है वहाँ पे लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन का नाम आ जाता है। That is very important guys. तो अगर आप इस टॉपिक के बारे में थोड़ा और जानना चाहते हो तो मैं एक टाइप का इमेज यहाँ पे डालूंगा अपने Notes में, बाद में इस वीडियो के जब आप डल जाएगी तो जब इसकी पीडीएफ देखोगे तो वहाँ पे इसके बारे में थोड़ा और मेंशन होगा, वहाँ आप और ज़्यादा पढ़ सकते हो। अभी सिर्फ हम revision पर्पसेस के लिए देख रहे हैं, इसे डायरेक्टली कभी कभार एक दो क्वेश्चन आ जाता है, तो वहाँ पे आपको दो फॉर्मूले याद रखने पड़ते हैं, एक तो ये वाला फॉर्मूला, एक ये वाला फॉर्मूला, और हमें कन्वर्जन आना चाहिए, ठीक है। तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके बारे में जो एडिशन चीज़ हो सकती है मैं यहाँ पे Notes में एडिशन कर दूंगा। तो जो एडिशन चीज़ है वो आप जाके हमारे Notes में डायरेक्टली पीडीएफ में जाके पढ़ सकते हो, ठीक है। स्टीफेंस रेडिएशन लॉ में आपको चीज़ याद रखनी है सिर्फ ये इंपॉर्टेंट, क्या होता है देखो, rate at which a black body emits, black body जो रेडिएशन एमिट कर रही है per unit surface area is proportional to fourth power of the absolute temperature. बिल्कुल जीरो, एब्सोल्यूट जीरो से जब हम काउंट करते हैं तो उसको हम बोलते हैं एब्सोल्यूट टेम्परेचर। तो ये यहाँ पे एक फॉर्मूला होता है, इसमें ए क्या होता है हमें पता है, surface area, T is surface temperature in kelvin लेते हैं हम। तो जो रेट है हम उसको इक्वल रख रहे होंगे, ये होता है सिग्मा। सिग्मा क्या होता है भाई, सिग्मा को बोलते हैं हम यूनिवर्सल कांस्टेंट। अब क्या होता है भाई, सिग्मा की वैल्यू जिसको मैं स्टीफेंस कांस्टेंट का नाम भी देता हूँ, वो होता है five point six seven zero into twenty power minus eight unit. याद कर भी सकते हो बट डेफिनेटली ज़्यादा रिक्वायर्ड नहीं है, मे भी आपको क्वेश्चन में डायरेक्टली दे रखी होगी। तो भाई ये चीज़ आपको याद रखनी होती है, ये फॉर्मूला वेरी इंपॉर्टेंट है, ये बहुत important. Sigma A T to the power four, तो डायरेक्टली आ सकता है स्टीफेंस लॉ के अंदर कौन सी पावर पे टेम्परेचर के यहाँ पे, ए, प्रोपोर्शनल होता है, वो फोर्थ पावर के होता है। तो ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है। ऊपर वाली बात याद मैंने बताया ना, वो वाली जो एडिशन, वो जो लोग सोच रहे होंगे अगर एडिशन उन्हें ज़्यादा समझना है तो मैं यहाँ पे इसके बाद पीडीएफ में उसको अपलोड कर दूंगा बिल्कुल लास्ट में, है ना, तो वो आप जाके पढ़ लेना, आपको और क्लियर हो जाएगा उस वाले टॉपिक के बारे में। अब यहाँ पे लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का मैं बताना जा रहा हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। Lambda M is the wavelength of the peak of the curve, T is the temperature. I hope कि आपको चीज़ समझ में आई होगी, ठीक है। अब ये जो ग्राफ दे रखा है इसमें बता रखा है कि टी वन सबसे ज़्यादा वाला टेम्परेचर है, टी टू उससे कम, टी थ्री उससे कम, जो कि यहाँ मेंशनड है। अब भैया कहोगे इससे क्वेश्चन क्या आता है, हमें जो याद रखना है वो याद रखना है lambda M temperature is constant, lambda M into temperature is always constant. तो इससे क्या होगा, जब भी कांस्टेंट होगा तो इस टाइप की इक्वेशन देखने को मिलेगी आपको, lambda one upon lambda two is equal to T one upon T two. Directly इस पे क्वेश्चन आता है, लैम्डा वन दे सकता है, टी वन दे सकता है, टी टू दे सकता है, लैम्डा टू पूछ सकता है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। मान लो ये दे दिया, ये दे दिया, ये दे दिया, ये पूछ लिया भाई क्या होता है भाई, इसका वैल्यू निकाल के दिखाओ, तो ये फॉर्मूला पता होगा और पता होगा लैम्डा एम टी कांस्टेंट है, तो डायरेक्टली निकाल लोगे, नहीं निकाल लोगे, निकाल लोगे ना, बिल्कुल M one V one is equals to M two V two chemistry वाले की तरह है ना, केमिस्ट्री बिल्कुल। ये जब भी कांस्टेंट है तो हमेशा आप इसको इक्वेट कर सकते हो कुछ इस प्रकार से। आई होप कि गाइस आपको ये चैप्टर पसंद आया हो। देखो रिवीजन पर्पस पे वीडियो थी तो मैंने पूरी कोशिश करी कि शॉर्ट शॉर्ट में आपको सब समझा सकूं। बाकी वाला जो टॉपिक है आपको अगर ज़्यादा समझना है तो मैं लास्ट में यहीं पर लास्ट में यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे मैं एक चीज़ एडिशन कर दूंगा उस वाली चीज़ की, सो आपको और एडिशन में उसको डिटेल डीप में समझ में आ जाएगा, ठीक है। आई होप कि गाइस आपको वीडियो पसंद आया हो। मेरे Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके फॉलो मार दो जल्दी से, और मुझे dm कर सकते हो अपने डाउट्स। और मैं अपने दूसरे चैनल पे सॉन्ग्स वगैरह भी डालता हूँ, वो उसकी म्यूजिक मेरा भाई बनाता है। सो गाइज अगर आपको म्यूजिक से रिलेटेड कोई पेड ट्रैक्स बनवाने हो तो आप मेरे भाई Rhythm Saxena को dm कर सकते हो। उसके Instagram का गाइज लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप जाके उसे भी फॉलो मारो, dm करो। With that said, thank you for watching this video. जब तक stay blessed, good bye, bye bye.